इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी बिक फेजी सिर्फ गाढ़े बल्गम को धीला करके और खांसी को आसान बना कर खांसी से राहत देता है यह आपके वायव मार्ग में हवा को अंदर और बाहर जाने में भी आसान बनाता है यह खांसी की आवरती को कम करता है और आपको बहतर महसूस कराता है बिक फेजी सिर्फ भी आपके गले को शांत करता है और जलन से राहत देता है लक्षनों को कम करने के लिए दवाओं के साथ पर्याप्त मात्रा में हलका गर्म पानी पीएं और गर्म नमक के पानी से गरारे करें इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें इसे मापने वाले कप से नापे और मुँव से लें इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं बिक फेजी सिर्फ भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर ये होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए बिक फेजी सिर्फ चार दवाईयों का मिश्रण है अम्बरॉक्षॉल, गुएफेनिसिन, मेंथोल और तर्बुटा लाइन एम्बरॉक्षॉल, एक म्यूकोलिटिक है जो बलगम, यानी की कफ, को पतला और धीला करता है जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है गुएफेनिसन, एक एकस्पेक्टरंट है जो वाई मार्ग स्राव की चिपचिपाहत को कम करके काम करता है और वाई मार्ग से उन्हें हटाने में मदद करता है मेंथॉल, एक काबनिक यॉगिक है जो ठंड़क की अनुभूती पैदा करता है और गले की मामूली जलन से राहत देता है तर्बुटा लाइन एक ब्रॉंको डाइलेटर है जो वाई मार्ग में मानस्पेशियों को आराम देता है और वाई मार्ग को चौड़ा करता है साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन on all नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद